हेलो एवरीवन, वेल्कम तु कॉम्मर्स एटार डोनिवर्स एवन, मैंन महिता, और चलिए शुरू करते हैं, एक नया चैप्टर, बहुत ही पैरा चैप्टर है, I hope आपने इससे पहले Financial Statement of a Company पढ़ लिया होगा, जस्ट पहले ही अभी पढ़ाया, कुछ ही वीडियो पहले, तो जाकर के चैनल पर चेक आउट कीजिए, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले Financial Statement Analysis, तो अगर Financial Statement ही नहीं पता, तो Analysis क्या करोगे भाई, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज की क्लास को प Financial Statement तो आपको पता है, इसको Analyze करना है, तो में पॉइंट तो यह है, कि Analysis नहीं पता हमें, तो यह सी को, तो Analysis क्या है, प्रोसेस है, और Critical Evaluation के भाई, एकदम तोड़ फोड़ के निचोड़ के अच्छे से Evaluate कर लेंगे, मतला हर चीज समझ लेंगे, ठीक है, तो वह Process, किसक Financial Information को, तहां पर होती है Financial Information, जो कंटेन करता है Financial Statement, तो Financial Statement की, जो Financial Information होती है, उसको अच्छी तरह से एक एक चीज को, हर एंगल से कंखन को समझ लेना, उस Process को बोलते हैं, पेटा, Financial Statement Analysis, कैसे, in order to understand, किसलिए यह कर रहे हैं, यह Critical Evaluation हम किसलिए कर रहे हैं, ताकि हम, क्या समझ सके, हम समझ सके, और हम decision बना सके, यानि हम इस Information को समझ सके, और understand करने के बाद से, हम decision बनाते हैं, कहते हैं, बिना सोचे, समझे कोई काम नहीं करना चाहिए, तो भाई, आप लोग पहले क्या करेंगे, भाई, understand करेंगे, तभी तो decision लेंगे, किसका decision लेंगे, regarding the operations of the firm, कि जोई है, तो हम firm को operate करने के लिए, अगर decision लेंगे, तो पहले समझेंगे, क्या, क्या समझेंगे, financial statement की financial information के, critical evaluation को, ठीक है, ओके जी, इसी को बोलते है, financial statement, analysis, ये कट की होगे मुझसे, financial statement analysis बोलते है, okay, it is basically a study of relationship, ये हमें समझा के रहे है, basically, एक study of relationship है, among various financial facts, जो जो बाते है, यानि fact, जो information हमें दी गई है, उसके बीच का relationship बना के बता रहे है, fact और figure का, as given in the set of financial statement, तो जो भी financial statement का पुरा set है, यानि, statement profit and loss होता है, balance sheet होते है, और क्योंदे, cash flow statement होता है, notes through accounts हो statement of change in equity होता है, तो ये set of financial statement है, जिनके factor figure को use करके हम उनका relation बना रहे है, और इसी को हम financial statement analysis कह रहे है, ठीक है, तो I hope आपको बहुत ही detail में अच्छे समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत परशानी तो comment box आप अपना ही समझे, comment करिए, मैं वीडियो के बाद जरूर देखता कि बच्चे comment का कर रहे हैं, और फिर उनको respond करता हूँ, ताकि उनकी confusion वो दूर हो सके, फिर बात आती है, purpose and significance of financial statement analysis, कि क्या purpose है, क्यों, क्या जरूरत है बनाने की, तो significance भी देख रहे हैं, purpose भी देख रहे है, financial statement analysis करने का, तो हम इसलिए कर रहे हैं, ताकि हम present कर पाएं complex financial data को simplified और understandable form में, अब देखो, आप खुद सोचो, accounting सबको आती है, commerce वालों को, कई बच्चे हैं, जो ध्यान से नहीं पड़ता है, उनको नहीं आती, तो जो commerce से नहीं, उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, तो हम analysis करके, पूरी दुनिया को हम दिखाना चाते हैं, कि जो financial statement है, उसक financial stability जो होती है, उसको भी जज कर पाते है, अनलाइज करने होदा हर तरीके समझ लेने का मतलब क्या है, अच्छा, इतनी asset है, इतनी liability है, मतलब हम asset बेचेंगा, तो liability को हम settle कर पाएंगे, तो हमने उस चीज को समझा है, हमने हर चीज को समझा है, तो हम stability भी समझ पाएंगे, to measure the short term and long term solvency, हम short term में भी solvency समझ पाएंगे और long term में भी समझ पाएंगे, to measure the operating efficiency and profitability, के भाई हम जो operations कर रहे है, वो कितना efficiently कर रहे है, उससे कितना profit हो रहे है enterprise को, तो हम वो measure कर पाएंगे, okay, to compare intra firm position and inter firm position and pattern position within the industry, तो भाई, intra, intra word मतलब, intra firm का मतलब हम खुद से खुद को क्या अपने आपको दूसरों से, दूसरे जो business हम जैसे, उनसे compare कर पाएंगे, हम pattern position समझ पाएंगे, कि industry में चल क्या रहा है, and six point are that to assess the future prospects of the enterprise, और हम थोड़ा थोड़ा future भी predict करने लग जाएंगे, future estimate करने लग जाएंगे, कि कैसे कैसे, चीज़े future में हमारे लिए हो सकती है, ठी तो यह समझ में आगे बढ़ते हैं, types of financial statement analysis पे, कितने तरहां के financial statement analysis होते हैं, तो यहां पे कुछ point of views हैं, उनके basis पे हम categorize कर रहे हैं, financial statement analysis को, तो अगर हम बात करते हैं, users के point of view से, तो from the viewpoint of users, तो भाई, दो तरहां के आपको analysis देखने को मिलेंगे, एक है external analysis, दूसरा है internal analysis, तो external analysis, basically, जो external user analysis करते हैं, यहीं बाहर के लोग जैसे bank हो गया, और financial institution हो गया, lenders हो गया, creditors हो गया, suppliers हो गया, और government authorities हो गया, तो भाई, इनको हम वो information देते हैं, जो इनके जरूरत क होती है, सब कुछ तो नहीं बताते, ultimately, जो legally required है, वो ही देते हैं, लेकिन हमें पूरा सच पता है, जो internal users है, उनके पास तो unfiltered financial statements है, और उसका analysis वो कर सकते हैं, तो external analysis क्या होता है, external users करते हैं, वो भी अपनी जितनी available information उनको मिलती है, उनके basis पर, तो वो published accounts जो होते हैं, उन enterprise का, तो वो external analysis करते हैं, they depend on published accounts, ठीक है, and directors and auditors report, तो जो director है, auditor है, जो accounts को check करके report बना के देता है, तो वो publicly सबको show की जाती है, तो उसके basis पे ही external analysis हो पाता है, फिर internal analysis के बारे में मैंने आपको बताया, कि internal people कर रहे है, owner है, management है, employees है, उनको ज्यादा पता होता है, तो the analysis conducted by the management to know, और basically, owner भी का करेगा, management ही करेगा, यह काम, तो इसलिए management को यहाँ पर पूरा highlight किया, to know the financial position, वो जानना चाहता है, financial position क्या है, operational efficiency, हम काम कितने efficiently कर रहे है, of the organization is known as the internal analysis, ठीक है, तो इसको हम बोलता है, internal analysis, फिर आता है, objectivity के point of view से, यह क्या होता है, देरे देरे मजा आने लग जाएगा, objectivity के point से, अगर हम देखे, दो तरह की बोलता है, short term और long term analysis, तो short term में हम यही देख रहे है, short term में अपनी obligation चुका पाएंगे, नहीं चुका पाएंगे, short term में हमारी earning capacity का है, short term में हम कितना profit कमा सकते है, यह सारी चीज़, such analysis of financial statement is done to examine the liquidity, profit earning capacity and short term solvency of an enterprise, तो कम समय के अंदर, 12 में के अंदर अंदर की बाते कर रहे हैं, उसको short term analysis बोल रहे है, फिर आता है long term analysis, जो भाई, 12 में से ज़्यादा की बाते होंगी, जहां पर, तो such an analysis of financial statement is done to examine the long term financial stability, कि विज़र stable है भी या नहीं कि बंद हो जाए गई है, तो उसके लिए हम यह क्या करते ह analysis करते हैं, and long term solvency check करते हैं, as well as future profit earning capacitor, future में बाई, कितना profit कमाने का दम रखता है, वो चेक कर लिया जाता है, long term analysis से, यहां तक बड़ी है, अब आगे पढ़ेंगे तो एक दम मजा ही आ जाएगा, क्योंकि अब आएगा मजा भाई, यहां पेपर में यह चीज़े बहुत important आ अगर हम देखें, तो एक horizontal analysis होता है, एक vertical analysis होता है, horizontal में हमेशा, represent करता हूँ चीज़े हो को, horizontal ऐसे होता है, और vertical ऐसे होता है, तो vertical है नहीं, जो सीधा खड़ा हुआ हो, और horizontal में जो ऐसे लेटा पढ़ा हो, हिंदी बोलता है, उसको बोलता है, उर्दवादर, तो जब भी म counting यहां से शुरू, यहां पर खतम, तो यह जो है, यह timeline को शो कर रही है, यहनि, अलग-अलग time की बात हो रही है, अलग-अलग time, क्या है, पिटाई है, many times, many time period, तो जो हम horizontal analysis पढ़ेंगा, वो अलग-अलग time period की बात करेगा, और इसलिए, जब अलग-अलग time होता है, तो time की अलग-अलग time की बाता है, यह जो होता रहे, that is called dynamic, और time change ही तो होता रहा था, क्योंकि यहां पर अलग-अलग time दे रखे है, तो इसलिए को dynamic analysis भी बोलता है, it is a time series analysis, यह भी मैंने आपको बता दिया, this analysis is made to review and analyze the financial statements of a number of years, बहुत सारे times होते है, time period होते है, जसा कि मैंने आप को बता है, and is therefore based on financial data taken for those years, बहुत सारे अलग-अलग साल के data जो होते हैं, उनको लेकर के, हम यह analysis करते है, it shows comparison of financial data for several years against a chosen base year, तो एक साल पकड़ लेंगे, 2020 में हमारी यह performance थी, उसको compare करे है 2012 से, उसको compare करे है 2015 से, उसको compare करे है 2018 से, whatever, ठीक है, अब भाई, जब हम एक data को कर रहें तो company एक है, बिजनस एक है, उसको compare कर रहे हैं, तो अगे चल करके आप जब notice करोका तो आपको पता चलेगा, कि जब अलग-अलग time होते हैं, तो हम बीस-यचे कंपनी यग को नहीं, एक ही कंपनी को अलग अलग time period से compare कर रहे हैं, कि यहीak company 2012 में कैसा perform कर रही थी, यही कंपनी 2015 में कैसा perform कर रही थी, यही कंपनी 2018 में कैसा perform कर रही थी, तो जब time series की बात होती, dynamic analysis की बात होती, जब horizontal analysis की बात होती है, तो मेरा दिल कहता है, कि यहाँ पर company खुद को खुद से ही compare कर रहे है, this is called intra firm analysis, क्या बोलते हैं बड़ा, intra firm analysis, ठीक है, फिर आदा vertical analysis, तो भाई, जो time है, एक particular time को मैं ऐसे show करता हूँ, तो भाई, यह एक ही particular time है, यहाँ पर single year की बात हो रही है, single time period की बात हो रही है, single time period, तो माल लोग अगर मैं बोलू हुआ, 2018 की बात है, तो 2018 में मेरा business कैसा चल रहा था, और 2018 में दूसरी company कैसे चला रहे थे वो लोग, तो हम तब दूसरी लोग compare कर रहे है, तो यहाँ पर single time period है, तो यहाँ पर अलाग-अला companies हो सकती है, ठीक है, many, many enterprises, many enterprises, तो देखो यहाँ पर क्या लिखा है, अब vertical है, यहनि एक ही साल है time हिल नहीं रहा बिलकुल, क्या है बटा, static है, तो इसलिए बटा, it is also called static analysis, this analysis is made to review, and analyze the financial statement of one particular year, एक साल की बात हो रही है, बस एक time period की बात हो रही है, such analysis is useful in comparing the performance of several companies, जैसा कि मैंने आपको बताया, बहुत सारी enterprise होगी, बहुत सारी companies होगी, of the same time, same time, अब भाई हलवाई को मोची से तो compare कर नहीं सकते, यह example मैंने पहले भी दिया था, हलवाई को मोची से compare नहीं कर सकते, ठीक है, तो हलवाई को हलवाई से compare कर और मोची को मोची से, or division or department in one enterprise, तो जो भी आप comparison कर और एक ही तरह क्या काम करते हो, ऐसा comparison करना अलग-अलग companies हो सकती है, लेकिन time period एक ही होगा, ठीक है, अब यही चीज, अब अलग-अलग company है, तो मैंने यहाँ पर भी शुरुवात में भी बोल दे, वो है इंतर-firm analysis, इंतर-firm, तो मैं आपको भी पढ़ा चुका हूँ, लेकिन still, अब देखो, मैं आपको पढ़ाँगो, तो आपको आपको अच्छा, यह तो बता ही तो रहे थे, आप यही तो बता रहे थे आप, तो देखो, इस analysis is a comparison of financial statements, of an enterprise, एक enterprise की बात हो लिए, जब एक enterprise को हम compare कर रहे हैं, खुद को खुद से compare कर रहे हैं, तो उसको हमें intra-firm analysis बोल रहे हैं, और खुद को खुद से compare तब करे सकते हैं, जब अलग-अलग time period के data हमारे पास given हो, तो an enterprise for two or more accounting period, एक या एक से, दो या दो से ज़्यादा accounting period होने ज़िए, तभी तो हम compare कर पाएंगे, मैं अभी इस moment में खड़ा हूँ, अपने आपको इस moment में खुद से कैसे compare करूँ, मैं जैसा हूँ, मैं वैसा हूँ, दोनों ही data same है, ठीक है, लेकिन अगर मैं बोलूँ के, मैं आज से 5 सल पहले कैसा था, आज से 5 सल पहले में क्या और निंग करता था, तो वो हो सकता है कि अलग-अलग time period में, खुद को खुद से compare करें, that is called intra firm, ठीक है, it is conducted to determine the trend of different financial variables, और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, हम डिटर्माइन तर सकते हैं, trend को, trend of different financial variables, जब हम अलग-अलग time period की बात कर रहें, और एक ही company है, तो भाई हम यहाँ पर देख रहें कि, profit की बात कर तो इसका profit कैसा हुआ, फिर इस साल का profit हुआ, फिर इस साल profit कैसा हुआ, फिर इस साल, तो हम देख रहें, profit कैसे कैसे change हो रहा है, यह कहाँ trend है, बोलते हैं, trend change हो चुका है, fashion change हो चुका है, तो ultimately इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम trend analysis भी बोल पाएंगे अब, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा भी, it is also known as time series analysis है, और trend analysis, ठीक है, पिर आता है, inter firm analysis, inter का मतलब क्या बता है बेटा, खुद को दूसरों से compare करना, और यहाँ पर खुद को दूसरों से compare करना हो, तो एक ही साल होगा, एक ही time period होगा, लेकिन यहाँ पर companies अलग अलग होगी, यानि हम अपने competitor को क्या कर रहे है बेटा, compare कर रहे है, this analysis is comparison of financial statements, of two or more enterprise, दो या दूसरों से दा enterprise होगी, for the same accounting period, एक ही accounting period होगा, it is conducted to determine the relative position of an enterprise, as compared to other competitive enterprise, तो जो हमारे competition में है, उनके सामने हम किस position में है, किस rank पे हैं, वो हम compare कर रहे है, ठीक है, it is known as cross-sectional analysis, इसको हम cross-sectional analysis भी बोलते हैं, यह जो नाम बार-बार आ रहे हैं, अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग, उनको याद कर लो, क्योंको एक्जाम में आ जाते हैं, MCQ टाइप पे, ठीक है, यह financial statement का ही तो analysis है, तो उसकी limitation और इसकी limitation में कुछ तो similarity होगी, तो पहला, financial statement analysis does not consider price level changes, तो बिटा, यह तो वहाँ पे भी पढ़ा था हमने, तो यह price level changes, को consider analysis भी नहीं करता, financial statement analysis may be misleading without the knowledge of change in accounting procedure, कि अगर हम straight line method लगाते हैं, और उसको हम WDV में एकदम से हम depreciation लगाने लग जाएं, तो अगर हमें यह नहीं पता होगा, तो हम भाई, हम mislead हो जाएंगे, हमें गलत पता चलेगा, कि भाई, अच्छा एकदम से इनके profit बढ़ गए या घट गए, तो ऐसा कैसे हो गया, तो जब तक हमें यह नहीं बता होगा, कि प्रोसीजर चेंज होगा, तो हम कैसे अपने decision बना पाएंगा, तो यह limitation है, Financial statement analysis, just a study of income report, ठीक है, तो financial statement analysis, जो है, वो, देखो, financial statement कहीं नहीं करें, personal judgment बहुत सारी चीज़ों से affect होती है, तो वो proper एकदम report नहीं देती है, इंकदम report देती है, और उसी के basis पे हम उसकी study कर रहे होते हैं, monetary information alone is considered in financial analysis, while non-monetary aspects are ignored, अब देखो बटा, यह बिल्कुल इसको ना गूमा करके दे दिया गया है, monetary information माता financial information, quality को नहीं चेक करते हैं, यह सिर्फ quantity को देखते हैं, ठीक है, तो यह वाली बाते भी बता दिए, फिर same है, similar feel हो रहा है चाहिए आपको, और अच्छे से पढ़ोगो तो चीज़ा आसान हो जाएंगी, यह निकिसकी limitation अलग से याद करने पड़ेगी, बस पता चल जाएगा कि बहुत सारे points common है, और हमें बस उसको किस तरह से represent करना है, financial statement analysis के limitation बताते हैं और financial statement का analysis उसका limitation बताते हैं बताते हैं फिफ्ट point आता है, the financial statement are prepared on the basis of ongoing concept, ongoing concept, इस बीटा going concern के हमारे जो business बीजनस चलता रहेगा नियर future में, कभी भी scale down निगरे, it does not reflect the current position, तो ये भी बिटा हमने उसमें पड़ा हुआ है, financial statement की limitations में, कि बाई going concern के basis पे है, तो बाई prudence concept के हिसाब से हम future की भी loss वगारे सारे आभी consider कर रहे है, तो हम बिटा current position को थोड़ी check कर रहे हैं, ओके चली, तो I hope ये समझ में आगए, अब बात करते हैं, parties interested in financial statement analysis, कौन कौन सी parties हैं, जो interested है financial statement के analysis में, तो बाई ये वाला हमने पिछले टाइम पे भी बढ़ा था, कि users of financial statement, तो बाई same ही तो होंगे, almost same होंगे, एक दो जादा कर दिये नाम, तो उससे कोई जादा फर्क नहीं पड़ता, वो भी public का ही पाट है, सबको ही जरूरत होती है, तो finance manager लिखा है, हाँ तो भई, जो finance manager उसको चाहिए, तो हम management बोलते हैं, तब भी क्या हो गया, बाकी managers को भी जरूरत पड़ी जाती है, वो अलग बात है कि financial manager को ज़्यादा जरूरत पड़ती है, trade creator, जो हमारे creator है, investors है, government है, customer है, researchers है, ठीक है, अब भाई, finance manager बोला है, management भी बोल रहे हैं, चलो ठीक है, banker है, lender है, labor union है, regulatory authorities है, tax authorities है, बहुत कोई लोग है, अब आपको कुछ नाम लिखने हो, तो यह आपके सामने है, इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है, तो यह भाई हमने पड़ा, और I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा, हमने एक पार्ट पड़ लिए, अगली class में, इस chapter को पूरा finish कर देंगे, और जो भी पड़ रहे हाथ हो हाथ उसके notes बनाते रहो, क्योंकि जब चीज़े भारी भर कम आपको दिखती है, तो आपको दिक्कत हो जाती है, हाथ हो हाथ note बना लिए, क्योंकि अगर आपने अभी पड़ा, आपके दिमाग में अभी ताजा ताजा है, उसको आप अच्छे से short करके लिख पाओगे, short notes बना पाओगे, ठीक है, तो बहुत जरूरी accounts के notes भी बनाना, और notes कैसे बनाए जाते हैं, उसके लिए भी एक video इस channel पर है, तो उसको भी आप एक बर देख सकते हैं, चलो ठीक है, आपका मन, तो आप मॉक टेस्ट की प्रिप्रेशन जरूर करें, मॉक टेस्ट वो होते हैं, जो बिल्कुल CUT 2024 के जैसे exam होगा, बिल्कुल वैसा ही आपको प्रेजेंट के जाएगा, और आपको exam से पहले exam देकर एक बर देख लेना चाहिए, तब ही आप सही से exam दे पाएंगे, clear कर पाएंगे, ठीक है, तो ये सारी चीज़े है, बाकी आप one shot में, पूरा syllabus complete हो चुका है, पूरा syllabus complete हो चुका है, तो भाई, आप जा करके YouTube पे, इसी channel पे, one shot के अंदर पूरा syllabus complete कर सकते हैं, पार्ट वाइस पढ़ना, पार्ट वाइस पढ़ सकते हैं, सब कुछ आपके लिए अविलेबल है, तो आपको क्या करना है भाई, यहाँ पे YouTube पे जाना है, ठीक है, YouTube पे सर्च क्या करेंगे भाई, Commerce Adder 24-7, लिखो भाई, Commerce Adder 24-7, जैसे आपने सर्च कर रही है आगया आपका चैनल प्यारावाला, आपको प्लेइलिस्ट में जाना है, प्लेइलिस्ट में जाने के बाद भाई, आपको यहाँ पर यह दिखा, Class 12 Board Exam 2024, One Shots, तो अकाउंट की प्लेइलिस्ट सेकेंड नमबर पर आपको दिख रही है, पूरा कॉर्स बिटा हो चुका है, अच्छे से पढ़ लो, आपके बहुत काम आ जाएगा, कोई भी दिक्कत परिशानी है, तो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, सारी चीज़े आपको बताई जाएंगी भाही पर, कोई भी दिखकत नहीं, और बच्चे आप लोग, अगर हमरसत, कुट के बैचेज में या मौक टेस लेना जाते हैं, उससे जुणना हो जाते हैं, तो अड़ा 247 एप डाउनलोड कर लो, या फिर अड़ा 247 गूगल पर जाके सर्च करो, आपको पहली वेबसाइट दिख जाएगी ये, और यहां पर आपको अल कोर्स दिख रहा है, तो यहां पर आपको क्लिक करना, यहां पर राइट हैंड पर आपको अंटर्ग्रेट एंटर्स एक्जाम दिखेगा, के पैटन के हिसाब से हमने आपको मॉक्तेस प्रोवाइड कर रहा है, तो यह तो मेरी लिए मेरी तर सा हाइली रिकमेंड इड़ा है, इसको जाकर के भाई आप जरूर इसमें जाओ और पढ़ो, ठीक है, तो आपको 2099 का जो अमाउंट अभी दिख रहा है, इस पर आप कोट लगाओ के का वाइडबल 50, कोट देखो, कोई भी अगर आपको अड़र 247 अप पर इन्रोल करनो, परचेस करनो तो यह कोट आपको मदद करेगा, 356 रुपे का आपको डिसकाउंट मिलागा, 1747 अपको अमाउंट देखेगा, ठीक है, बहुत ही helpful है, बहुत ज़्यादा helpful है, highly recommended for you, और इस तरह भाई, पढ़ते रहिए, हमारे से जुड़े रहिए, और जुड़े रहिए, और भाई, प्यार भी दीजिए, इस सेशन को, क्योंकि एफर्ट्स लगते हैं, हर किसी के एफर्ट यहाँ पर लग रहे है, हर कोई यहाँ पर महनत कर रहे है, अटाइट 247 की पूरी टीम आपको पढ़ाने में लगी हुई है, तो आपको प्यार कैसे देना भाई, इस सेशन को लाइक करना है, शेर करना है, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, कमेंट करके आप जैनुन फीडबेक जरूर दीजे, ताकि हम अपनी क्लासे को और इंप्रूब कर पाए, आपकी जरूरत के हिसाब से चीज़े ला पाए, और नए आये तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, तब तक के लिए आप पढ़ते रहे हैं, मिलते हैं आप से नेक्स रास में तक लिए बाए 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 बा, टेक क्यार एंड, कीप ग्रोइंग, हेलो एवर्यवन, वेल्कम तु कॉमर्साटार उनिवर्स 7, माई नेम इस अमन मैता, और आज पढ़ते हैं, हम पार्ट टू और फानिशल स्रेट्मेंट अनालिसिस, आज आप लोगों ने पिछला पार्ट देख लिया होगा, आज पार्ट टू है, और इसमें हम इस चैप्रों के खतम कर देंगे, तो पिछले पार्ट में हमने थेरी पढ़ी थी, आज हम समझेंगे अच्छे तरह इसका थेरी बेस भी समझेंगे और इसको कैसे करते हैं, वह भी सारी चीज़ समझेंगे तो जरूर देखिया एंड तक, तो सबसे बहले बात करते हैं, क्या होती हैं, तो comparative नाम से जैसे कि वह statement, जैसे statement of profit and loss balance should be a statement होती है, तो इनको हम ऐसे बनाएंगे कि हम comparison कर पाएं, तो comparative statement is an art of presenting financial statement of two or more years of a firm, तो दो या दो से ज्यादा साल के लिए जब हम present करते हैं कि इसको financial statement को, तो उनको हम comparative statement बोलते हैं in such a manner which helps to assess the weak and strong point, क्या assess कर पाएंगे, क्या map पाएंगे, weak and strong point map पाएंगे, it may relate to different period, यह अलग-अलग period से क्या कर सकते हैं, रिलेट करती हैं, तो यह क्या होई इंटरा firm, क्यूंकि अलग-अलग time, यानि इसका मतलब एक ही firm के बारे में बात हो रही है, या फर different firms हो सकती हैं, लेगिन same period के लिए, इसका मतलब क्या, कि यहां पर हम सिरफ एक time की बात कर रहे हैं, यानि दूसरों से खुद को compare कर रहे हैं, that is inter firm comparison, तो यह सारी बात है हमने प्रिछली क्लास में कर रहे थी, इसलिए ज्यादा ध्याना देते हों आगे बढ़ते हैं, comparative statement analysis also known as horizontal analysis, यह क्या होता है इसको ध्यान में रखो, horizontal analysis है यह, horizontal analysis का मतलब क्या बढ़ता है, यह हमें time series के बारे में बात हो रही है, comparative statement exhibits the following information, कुछ information होती है जैसे इसमें absolute figure दिये होते हैं, कि आपकी share capital पिछले साल 5 लाग थी फिर 8 लाग हो गई, तो यह absolute figures हैं, ठीक, फिर changes in absolute figures, जो भी जैसे 5 लाग से 8 लाग होई, 3 लाग increase होई तो यह change है, 3 लाग क्या है absolute change है, और फिर इस change को हम convert करते हैं, किसमें बिटा हम convert करते हैं इसको percentage में, तो जैसे 5 लाग से बढ़कर के 8 लाग होई यानि 3 लाग बढ़ा, तो previous year का क्या है 5 लाग, तो 3 लाग बटे 5 लाग into my 100 that is 60%, तो कितना increase होई 60% increase होई, तो यह 3 basic चीज़े हैं जिनको हमें ध्यान में रखना होता है, objective क्या होता है comparative statement का, तो वह जान लेते हैं, to know the nature of changes influencing financial position, तो भाई यहां पर हम nature जानना चाहते हैं उन changes का, जो हमारी financial position को influence कर रहे हैं, to know the weakness and soundness about liquidity profitability and solvency, तो liquidity profitability and solvency of the firm, उसके weak and sound points के बारे में बात करते हैं, और यहां पर हम forecast करते हैं, future हम क्या क्या कर सकता है, उसके हिसाब से planning करते हैं, फिर बात करते हैं types of comparative statement, तो बहीं simple जी बाता, financial statement को जब हम present करते हैं, इस तरीके से 2 या 2 से जाहता साल के लिए, तो बेटा वो क्या हो जाता है, वो comparative statement जाते हैं, financial statement है क्या, SPL और balance sheet तो, यहां पर comparative SPL और comparative balance sheet बन जाएगी, SPL comparative और balance sheet भी comparative बारे में comparative लगाना है, ठीक है, कुछ structure में change आएगा, बाकि तो format में same है, लेकिन column कुछ extra बनेंगे बस और कुछ नहीं है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, SPL के बारे में comparative SPL, तो it shows the operating result, यह हमें क्या बताता है, operating result बताता है नहीं, net profit and net loss बताता है, for two or more accounting periods, so that changes in absolute amounts, and percentage में भी none, तो absolute amount तो में देखना है, यह हमें percentage भी निकाली जासा कि मैंने आपको भी बताया था, तो कैसे होता है, तो कैसे होता है, अब अगर हम बात करते है, यह तो आपने देखा ही हुआ है, यह तो आपने देखा ही हुआ है, कि पहले revenue from operation, फिर other income, फिर total expenses को लाइन से लिखते हैं, फिर total expense माइनस होता है, फिर आपका profit after tax आजाता है, तो main game यहां पर है, जो ही यह column है, comparative statement की वज़ा से, जो आपका SPL उसके अंदर कहां पर change आ रहा है, यहां पर change आ रहा है, आपने क्या देखा हो एक amount का column देख लिए होगा, दो देख लिए होंगा, लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर previous year भी है, यहां पर current year भी है, यह क्या absolute figures हैं, इन दोनों का difference जो निकाल के हम यहां पर लिखेंगे, तो absolute change आ जाएगा, और absolute change को हम क्या पर्सेंटेज में convert करके लिखेंगे, जैसे कि मैंने आपको भी समझाया भी था, example फिर से देदेता हूं, आपकी जो revenue है, पहले चार लाग थी, अब पांच लाग हो गई है, क्या होगी पांच लाग, तो change कितना है बटा, एक लाग का change आया, percentage निकालो, तो बटा हमेशा previous year को क्या करोगे बटा, बेस बनाओगे, तो एक लाग, बटे चार लाग, इंटू में 100, क्या होगे बटा, 25% change आगया, increase आगया, तो इस तरीके से हर आइटम का आप निकालते हो चलेंगे, ठीक है, आसान है, तो यह चीज़ आपको ध्यान रखने हैं, फिर बात करते हैं, comparative balance sheet के बारे में, तो यहां पर भी क्या होगा, यहां पर comparative है, तो इसका मतब यह, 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 चार column तो होने ही हैं, और बाकी जो इस side का format आपको दिख रहा है, वह सेम है जो आपने financial statement of companies में पढ़ा है, ठीक है, तो इस बात का भाई, सिंपल ध्यान रखें, बिना वज़े परिशान नहीं होना, यह, यह, क्या आगया, कुछ भी नहीं, यह, बस column 4, extra है, तो comparative balance sheet क्या है, यहां पर सिंपल सी बात है कि, analysis कर रहे है, each item of asset equity, liability, for two or more years, या periods, so that changes in absolute amount and percentage may be non, तो बार बर यही बोलेंगे, so that changes in absolute amount and percentage may be non, तो बहुत simple है भाई, ultimately हम comparative statement बना ही इसलिए रहे है, अब इसकी शकल देखो वही है, अब format इतना बड़ा है, zoom करके देखने को क्या फायदा है, क्योंकि जब हमें ध्यानी सारा इस पर इस पर इस पर इस पर देना है, तो यह वही देखो, previous year, current year, इन दोनों को minus करके, यहाँ पर चेंज लिख देंगे, इस चेंज को यह जो आपका चेंज आया, उसको previous year के data से multiply करके, 100 से multiply कर देंगे, आज आएगा बटा, सेम जैसा भी हमने कराए यहाँ पर, तो यह चीज़े इतनी simple हो जाती है, अगर आप इसको करने पर आओ, बहुत ही जादा आसान हो जाती है, यह chapter वाकई में जब theory है, इसको theory याद करना थोगा आपको एक बार को typical लग सकता है, बट यह बहुत simple सी चीज़ है अगर आप चोट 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 चीज़े ध्यान देते तो, जैसे previous year से divide करना होता है, ठीक है, theory में क्या पूछ लेंगे, कि आपका जो absolute amount है, वो 2 amount है और क्या क्या होता है, तो हमें यहाँ पर 3 चीज़े ध्यान रखने जैसा पताया था, 2 absolute amount होंगे 2 साल के, उसका absolute change निकाल लेंगे और percentage, तो 1, 2, 3, यह 3 बात हैं इसकी वाज़ चार कॉलम बनते हैं, ठीक है इसका मैं कई बार example भी देता हूं, क्या example देता हूं, कि अगर मानलो एक बहुत बड़ा mall है, तो mall का पिछले साल का जो revenue आया था, वो मानलो 2 करोड रुपय आया था, और इस बार वो 2 करोड 20 लाग हुआ, लेकिन एक छोटी सी दुकान उसके बगल मुखली, वो पिछले साल उसने कमाया था एक लाग रुपय लेकिन अब डेड़ लाग रुपय कमा रही है इस साल, तो ultimately इस growth किसकी ज़्यादा है, तो आप क्या देखोगे, 50,000 रुपी तो बड़े दुकान के, लेकिन मॉल ने तो बीस लाग रुप एक्स्ट्रा कमाया है, तो ज्यादा किसकी है, फिर भी growth ज्यादा दुकान की ही है, क्यूंकि हमने दोनों को percentage में देखा, कि दो करोड का 20 लाग 10 परसेंट ही होता है, तो इसकी 10 परसेंट growth है, और अगर हम दुकान की बात करें, तो एक लाग से देड़ लाग होगा है, तो उसकी 50 पर एक्स्ट्रा कमाया, तो उसकी 50 पर निकालेंगे तो 50 परसेंट growth है, तो इससे समझ में आता है कि ग्रोथ किसकी ज्यादा दुकान की है, amount matter नहीं करता, तो हमने करा क्या है basically, हमने उनके returns को यानि जो profits आये हैं, उनको आपने convert कर दिये common size में, यानि percentage में, 10 परसेंट और 50 परसेंट, अब वो 50 परसेंट 50 परसेंट है, और जो 10 परसेंट वो 20 लाग है, तो absolute terms में तो जो 10 परसेंट वो जादा है, तो देखो, these are the statements, in which amount of individual item of balance sheet and income statement, for two or more year are written, तो बहीं simple से बता है, 2 या 2 से जादा साल का amount यहां पर लिखा होता है, फिर these items are further converted into percentage, और यहां पर हमने क्या करा मिटा, 2 absolute amount को minus करके उसका absolute change नहीं निकाला, हमें 2 balance दे थे हैं, हमने उसका change नहीं निकालके, बलकि उन दोनों को भी percentage में convert कर दिया, ठीक, तो यहां पर क्या हो गया, convert into percentage to a common base, comparison can be easily made with the percentage so calculated with the corresponding percentage in other period, and meaningful conclusion can be drawn, तो जैसा कि मैंने बताया, कि आपने दुकान वाले को और mall को दोनों को compare किया, और दोनों को percentage में convert किया, अब हम उन दोनों को compare कर सकते हैं, otherwise absolute termsman को compare करना बहुत ही गलत होगा, और इससे meaningful conclusion निकाल पारे हैं, common size analysis also known as vertical analysis, को हम और क्या बोलते हैं, vertical analysis भी बोलते हैं, और यहां पर देखो जो मैंने बात बताई, वही दो चीज़े होंगी, absolute figure दिये होंगे, और आपको उसको compare क्या करना है, convert करना है percentage figures में, बस और कुछ नहीं, तो इसका format भी देखेंगे अभी, सबसे पहले हम बात करते हैं, common size statement की objectives की, तो पहला आता है to present the changes in various items of asset, and liability in relation to total asset, अब बिटा मैं आपको बताऊं के, जो अभी तक हमने पड़ा है, और जो theory में आपको याद रखना है, वह सबसे important चीज यह है, जो हम भूल जाते हैं, बाकी तो चीज बहुत understood है, लेकिन यहापर हम भूल जाते हैं, तो अब percentage में convert करना है, यानि common size बनाना है किसी को, तो अगर balance sheet की item से, यानि asset और liabilities हैं, तो उसको हम किस से divide करेंगे, जैसे अभी तो हमने क्या करा था, हमने previous year के data से divide किया था, ठीक है previous year के data से divide किया था, लेकिन point is this, कि अब किस से divide करेंगे percentage में बनाने के लिए, ठीक है, तो हमेशा किसी ने किसी चीज को नीचे रखकर divide किया था, बेस बनाकर, तो यहां पर जब asset की बात और liability की बात है, तो balance sheet का जो भी total हो, अब चाहिए liability की बात करें, total या asset side की total की बात करेंगे, तो दोनों बराबर ही होते हैं, उसको नीचे रखेंगे, और जिसकी परसेंटेज निकाल लिए, उस चीज को ऊपर लिखेंगे, इन्टू में 100 कर देंगे, ठीक है, एक पॉइंट तो यह clear होगे, बहुत ज़रूरी है, तो प्रेजेंट दे चेंज, और उससे भी ज़रूरी क्या आएगा अब देखना, तो प्रेजेंट दे चेंज इन वेरियस, वेरियस आइटम्स, और स्टेटम्ट और प्रॉफिट और लॉज इन रिलेशन तो रिवन्यू फ्रॉम उपरेशन, तो यहां पर इन्होंने बोला, कि जब आप SPL की बात करें, तो यहां पर आपने total of balance sheet ले लिया, लेकिन SPL के case में आप किसी total पे based नहीं करेंगे काम को, आप क्या करें कि revenue from operation, टोटल revenue भी नहीं, revenue from operation, यह देखो बिटा, यह revenue from operation, plus other income मिलाकर के total revenue होता है, तो हमें इससे मतलब नहीं है, क्योंकि यह देखो other income है, जो directly related नहीं है business से, directly related यह ही है, तो इससे आप divide करेंगे हर बार, किसी भी जी को convert करना percentage में, common size के case में, तो आपको क्या करना पड़ेगा है, इसको आप consider करेंगे base में, यह बात कह रहा है आपका second point, ठीक है, चले, आगे बढ़ते है, third point to establish a relation of different items of balance sheet, with total assets, and liabilities, so that important conclusion can be drawn, हम क्या कर रहे हैं, हम पूरी balance sheet के total के base पर बता रहेंगे, पूरी balance sheet के total का इतना percent ही, तो उससे हम important conclusion निकाल पाते हैं, and fourth is to provide a common base, for comparison, और इससे हम common base create कर रहे हैं, क्योंकि 1000 की transaction को करोडों की transactions compare करने के लिए, common base बनाना ही पड़ेगा, otherwise हम compare नहीं कर पाएंगे, I hope आपको clear होती जारी चीज़ है, फिर आथा types of common size statement, obviously common size SPL, common size balance sheet, दो ही तो financial statement है, उनी को common size और comparative खेल रहे हैं, तो सबसे पहले आता है SPL, SPL में बार बार यही बोलेंगे revenue from operation को आप equal to 100 मानना यानि base मानना, base, ठीक है इसको base मान लेना, तब जाके percentage में convert करना, बस यही बार बार बोलेंगे, तो देखो कैसे होता है, देखो भई, तो यहाँ पर जो comparative statement और common size statement में एक चीज़ common है, कि आपको previous year और current year का data हो ऐसी दिया होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर नया क्या है यह है, कि इसको भी percentage में convert करना है, और इसको भी percentage में convert करना है, आ रही है वास समझ में, तो अब मान लो के भई यहाँ पर, एक लाक उर्पे है, और यहाँ पे 1,50,000 रुपे है, तो यह 1,500,000 भी 100% है, और यह 1,500,000 भी 100% है, सर कैसे, क्योंकि इसी इसे तो डिवाइट करना है, तो 1,500,000 को 1,500,000 से डिवाइट करके, 100 से multiply करना हों तो 1,500,000 यह 100% ही आएगा, ठीक है, अब मान लेते हैं, कि आपका जो other income है वो 30,000 रुपे है तो यह आपका base बनेगा तो 30% आपका क्या आएगा other income आएगा और आपका क्या गया एक लाग 30,000 रुपे क्या है एक लाग 30,000 रुपे आपका total absolute amount है previous year का और 130% total है तो कहने का मतलब क्या है कि जब भी हम other income कमाते हैं तो हमारे actual capacity से ऊपर निकल जाती है तो यह बात तो चलो ठीक है यह भी समझ में आ गई अब बात करते है cost of material consume आपने material क्या consume करा मानलो 5000 का consume करा तो 5000 क्या करोगे बटा अब percentage में करनोट करने लिए 5000 डिवाइड वाए एक लाग ठीक है तो क्या रेवेड़ 5% आ रहा है तो आपको करना कि बार बार इसको या इसको previous year का data तो previous year की percentage करने के लिए previous year का data लिए जाएगा current year का data current year की percentage में बनाने के लिए आपको current year का ही data यह दिवान्य भूम चाहे असेट का टूटल लो चाहे असेट का टूटल लो हर असेट को उसके असेट के लाइबलेटी के टूटल से रिलेट्शन बना करके आपको percentage में convert करके बताना है ठीक है percentage में express करना है तो वही सारी की से है previous year दो चाहे SPL की बात करो चाहे आप balance sheet की बात करो comparative में वही चार कॉलम चाहे SPL लो चाहे balance sheet common size में भी वही चार कॉलम और वही तरीके से काम हो रहा है ठीक है बस फर्क है कि अब base किस को लेंगे टूटल को चाहे यह total यह total यह यह भी total ठीक है तो जो भी आपको amount यहां पर दिखेगा उसको यहां पर आपको percentage में convert करना जो भी आपको यहां पर percentage में convert करना और कैसे convert करेंगे जैसा कि आप अभी SPL में भी देखकर आए हो तो अगर मालो यहां पर 10 लाख रुपे total आ रहा है ठीक 10 लाख रुपे total आ रहा है आपकी share capital मालो कितनी यह बटा धाई लाख रुपे है तो यहां नहीं लिखना यहां लिखना 25% होता है आई बात समझ में तो इस तरीके से आपका काम बनता चला जाएगा और इस तरीके से आपका chapter भी खतम हो गया है तो जो बच्चे भाई अच्छे से पढ़ पाए तो भाई like share जरूर करें और comment box में honest feedback जरूर दीजिए और इसी तरीके से आपको अच्छे से चीज़े पढ़त और by mock test भी आपके लिए available है तो mock test अच्छे से कर लीजिए और प्यार दीजिए session को कैसे like करके share करके and comment करके बताईए अपना honest feedback और बताईए क्या आपकी problems हों को हम solve करेंगे इस channel पे and नए आया तो subscribe जरूर करिए और बस ऐसे ही पढ़ते रही है मिलते हैं आपसे next class में तो आपके लिए बाय बाय टेक करेंड कीप ग्रोइं